यूपी बिधानसभा चुनाव के बाद से ही प्रिगत्सील समाजबादी पाल्टी प्रस्पा मुखिया स्यूपाल यादों के भाजपा में सामिल होने की चर्चाएं चल रही हैं स्यूपाल यादों अपने भतीजी अखलेश यादों से नाराज हैं और सपा गटबंधन को किसी भी वक्त अलविदा कह सकते हैं या बात पुक्ता तावर पर इसलिए भी कही जा सकती है क्योंकि अब स्यूपाल के सभी कदम भाजपा की तरब जाने वाले रास्ते पर ही पड़ रहे हैं सिउपाल यादव के दो फैसले ऐसे हैं जिनके बाद या पुक्ता तवर पर कहा जा रहा है कि उनके और भाजपा के बीच कोई दूरी नहीं बची है पहला तो या कि सिउपाल ने भाजपा के एजंडे से हां में हां मिलाते हुए समान नागरिक सहिंता लागू करने की पैर भी की है उन्होंने कहा कि राम मनोहर लोहिया ने तो 1960 के चुनाव में इसे मुद्दा भी बनाया था सिउपाल ने इसके लिए पूरे देश में आंदूलन चलाने का अयलान कर दिया है इतना ही नहीं सिउपाल यादो के इस मुद्दे को उठाने के बाद प्रगत्सील समाजवादी पार्टी की प्रबक्ता दीपक मिस्रा ने कहा कि जल्द ही समान नागरिक सहिंता को लागू करने की मांग को लेकर वो प्रधान मंत्री नरेंद मोदी, लालकर्स अडवाडी और सांटा कुमार सिंग से मुलाकात करना चाहते है इसके लिए उन्होंने पियम मोदी से मुलाकात के लिए वक्त भी मांगा है वही प्रस्पा अध्यक्ष सिउपाल यादों ने प्रस्पा की सभी प्रादेशिक और आस्चिय कमेटियां भंग कर दी है इसे सिउपाल यादों के अगले राजनीतिक कदम की सुरुवात के तौर पर देखा जा रहा है कई राजनीतिक जानकारों का कहना है कि सिवपाल का याक अदम उनके आने वाले बहुत बड़े फैसले की सुरुवात है गौर तलब है कि सिवपाल ने पिछले दिनों कहा था कि वो उचित समय जल्द आने वाला है जिसका सबको इंतजार है पार्टी के महा सचिव और सिवपाल यादों के बेटे आदिति यादों की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि प्रगत्सीर समाजवादी पार्टी के मानेली राष्टिय अध्यक सियुपाल यादो के निर्देशा अनुशार प्रदेश कारिकारणी उयम राष्टिय प्रादेशिक प्रकोस्टों की कारिकारणी अध्यक सहित संपूर्ण प्रवक्ता मंडल को तत्काल प्रभाव से भंग किया जाता है वहीं लखनव में अंबेटकर जैन्ती के मौके पर आयोजित एक सेमिनार में सिवपाल यादों ने कहा कि अब सामान नागरिक सहिता लागू करने का सही समय आ गया है भीमराव, अंबेटकर और लोहिया दोनों ने समाजवात की खुल कर पैरवी की थी साथ ही समविधान सबा में समान नागरिक सहिता की वकालत भी की थी समान नागरिक सहिता यानि सभी धर्मों के लिए एक ही कानून अभी हर धर्म का अपना अलग कानून है और वो उसी हिसाब से चलता है गौर्दलब है कि समान नागरिक सहिता भाजवा के मूल एजंडे में सामिल रहा है इसलिए भाजवा के एजंडे से खुल कर अपना समर्थन जिताने के बाद अब अखलेस यादो के लिए इस्तियां दिन पर दिन खराब होती जा रही है क्योंकि एक तो अधर आजम खान की बगावत के बाद सपा से मुस्लिम वोर्ट तूटने का खत्रा बढ़ चुका है और सिउपाल के जाने के बाद यादो मद्दाता भी छिटकेंगे इस तरह सपा का मू लोट बैंक कमजोर होगा जो अखलेस यादो की राजनीत पर ग्रहण लगा सकता है ब्यूरो न्यूस न्यूस आफ इंडिया